दिल्ली के शाहीन बाग में डेमोलिशन ड्राइव के अगेंस्ट में एक पिटीशन सीपीआईएम के द्वारा, सीपीआईएम की दिल्ली यूनिट के द्वारा सुप्रीम कोर्ट में फाइल की गई और उसमें जो डेमोलिशन ड्राइव है उसको रोकने की बात कही गई थी। सुप्रीम कोर्ट ने इस पिटीशन को डिसमिस कर दिया है और वो पिटीशन एक तरह से डिसमिस्ड एज विड्रान है और पिटिशनर जो है वो हाई कोर्ट में जाकर के ये फाइल कर सकते हैं। इसमें सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ये कहा गया कि खास करके पॉलिटिकल पार्टी इस मामले में यहाँ किस लिए आई है और पॉलिटिकल पार्टी के सुप्रीम कोर्ट आने में हम कोई रिलीफ नहीं देंगे, क्योंकि एक तो ये बात है कि जो डेमोलिशन ड्राइव है वो रेगुलरली होता है और उसमें अनऑथराइज्ड कंस्ट्रक्शन होती है या जो भी अनऑथराइज्ड जो जो भी शेड बनाई हुई होती है या जो कोई कंस्ट्रक्शन कर लेता है तो वो एक रेगुलर काम है एडमिनिस्ट्रेशन का और वो करते हैं। तो कोई पॉलिटिकल पार्टी यहाँ आई और, और हम उसके बेसिस पर अगर उसको रिलीफ देते हैं तो ये सही नहीं है। और सोलिसिटर जनरल ने भी ये कहा कि इनका आने का पर्पज यही है कि सुप्रीम कोर्ट ने क्या रिलीफ दिया या नहीं दिया, इसके बेसिस पर उनकी जो हेडलाइन उन्हें अखबारों में मिले या मीडिया में मिले, यही उनका पर्पज है। तो इस मामले में जो शाहीन बाग एरिया में जो डेमोलिशन ड्राइव से संबंधित जो पिटीशन थी वो सुप्रीम कोर्ट ने डिसमिस कर दिया।